आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Jyotish Urja में। दीपावली का अवसर आने वाला है और दीपावली बहुत ही शुभ दिन माना जाता है किसी भी तांत्रोक्त कार्य को करने के लिए। तंत्र शास्त्र में बहुत शक्ति होती है। तंत्र बहुत ही सिंपल एक शब्द है जिसे समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तंत्र ज़्यादा मुश्किल नहीं है। हम सब लोग जब तंत्र का नाम सुनते हैं तो हमारे दिमाग में ऐसी बात आती है कि ये पता नहीं कितना मुश्किल विषय है, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं। किसी भी शुभ मुहूर्त में किया गया कार्य, किसी भी शुभ समय में की गई कोई भी क्रिया तंत्र बन जाती है। तो आज मैं आपको एक ऐसे पौधे के बारे में बताने वाली हूँ, अगर उसकी जड़ को भी आप घर में ले आएं दीपावली के शुभ अवसर पर तो वो तंत्र का कार्य करती है, तंत्र बन जाती है। आज हम बात करने वाले हैं दीपावली के दिन इस विशेष पौधे की, जो आपके घर में अगर आ गया तो आपके जीवन से सभी तरह के कष्ट दूर हट सकते हैं, सभी तरह से आपकी किस्मत जाग सकती है, आपकी किस्मत को चमकाने का ये पौधा बन सकता है। ऐसा पौधा जो आपने अक्सर सुना होगा और हम इसे बिल्कुल भी तवज्जो नहीं देते हैं, पर ये पौधा हमारे लिए किस्मत चमकाने वाला बन सकता है, कभी हमने ये जाना भी नहीं होगा। इसे कहते हैं मदार का पौधा। मदार का पौधा बहुत ही आम मिलता है और बंजर ज़मीन में मिलता है। ये जानवर भी नहीं खाते, पर ये पौधा इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि इसमें भगवान शिव और भगवान गणेश का वास माना जाता है। ये श्याम और श्वेत दो प्रकार का होता है। श्वेत मदार को तांत्रिक महत्व दिया गया है और इसे विधि पूर्वक पूजा करके घर में रखा जाए तो विशेष हितकारी माना जाता है। शुभ मुहूर्त में लाकर इसकी पूजा प्रारंभ करें। पूजा करते समय भगवान गणपति के मंत्र का उच्चारण अवश्य करें। ऐसे पौधे को घर में लाने से बच्चों को अगर इस मदार के पौधे की माला बनाकर पहना दी जाए तो कभी भी उसको नज़र नहीं लगती। बच्चों को टोने totke का कोई प्रभाव असर नहीं कर सकता। किसी भी जातक पर अगर किसी ने तांत्रिक अतिक्रम किया है तो मदार का एक टुकड़ा अभिमंत्रित करके उसकी कमर पर बांध दें। ऐसा करने से तांत्रिक क्रियाएं निष्फल हो जाती हैं। कितनी भी भयंकर तांत्रिक क्रिया की हो, इससे वो निष्फल हो सकती है। अगर किसी व्यक्ति को ऐसा महसूस होता है कि उसका सौभाग्य कभी भी उसका साथ नहीं देता, ऐसे में किसी शुभ मुहूर्त में आप इस मदार के पौधे की जड़ को अभिमंत्रित करके अगर दाईं भुजा में बांध लें तो सौभाग्य में वृद्धि होने लगती है। अगर साथ में गणेश सौभाग्यवर्धक स्तोत्र का पाठ कर लिया जाए तो ये वृद्धि होना निश्चित है। आप लोगों के लिए ये तांत्रिक प्रयोग आपको बहुत ऊंचाइयां दे सकता है। इसके साथ साथ घर में अगर नज़र बार बार लगती है, घर में बुरी शक्तियों का प्रभाव रहता है, घर में किसी भी आदि व्याधि, नज़र, टोना, तंत्र मंत्र के दुष्प्रभाव और अवांछित तत्वों, बुरी आत्माएं, दुर्भाग्य और दुष्ट ग्रहों का प्रभाव दिखाई देता है, तो ऐसे में आप इस मदार के पौधे की जड़ को रवि पुष्य नक्षत्र में घर के दरवाजे पर टांग दें। ऐसा करने से आपके घर में सभी तरह की नकारात्मक शक्तियां दूर चली जाएंगी और आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होने लगेगा। सभी तरह की नकारात्मक चीज़ें जो हैं वो आपके घर पर कभी प्रभाव नहीं दे सकेंगी, कभी प्रभाव नहीं डालेंगी। तो ऐसा आप किसी शुभ मुहूर्त में करें, ये ज़रूरी है। रवि पुष्य नक्षत्र, दीपावली, ये ऐसे समय होते हैं जब ये उपाय अगर किए जाएं तो वो कभी भी अपना खाली प्रभाव नहीं देते, हमेशा उनका असर आपको देखने को मिलता है। अब मैं बात करने वाली हूँ उन दंपतियों की जिनको संतान प्राप्ति में दिक्कत आती है, जिनको संतान का सुख नहीं मिल पाता। ऐसे में क्या करना चाहिए? ऐसे में दीपावली के अवसर पर या रविवार को पुष्य नक्षत्र में मदार की जड़ को जिस स्त्री को संतान प्राप्ति ना हो पा रही हो वो स्त्री अपनी कमर में बांध ले। ऐसा करने से एक साल के भीतर भीतर उसको संतान प्राप्ति के योग बनने लगते हैं और संतान प्राप्ति अवश्य होती है। अगर आपके घर में कोई व्यक्ति गंभीर रोग से पीड़ित है तो ऐसे में ये मदार का पौधा आपकी बहुत मदद कर सकता है। इसे दिवाली के दिन या आप इसे किसी भी अच्छे मुहूर्त में, पुष्य नक्षत्र में आप अपने घर पर लेकर आ सकते हैं। और अगर कोई गंभीर रोग से ग्रसित है पर रोग उसका पकड़ में नहीं आ रहा, तो ऐसे में आक और जिसे हम मदार कहते हैं, इसकी जड़ को आप गंगा जल से धोकर उस पर थोड़ा सा सिंदूर का लेपन कर लें और उसे गूगल की धूप दे दें। इसके बाद गणेश मंत्र का कम से कम 108 बार जप करके रोगी के सिर के ऊपर से सात बार आप एंटी क्लॉकवाइज इसे घुमा लें और इसे किसी सुनसान जगह में ज़मीन में दबा दें। ऐसा करने से रोग बहुत जल्दी पकड़ा जाएगा या वो व्यक्ति बिल्कुल अच्छे से उसको आराम आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप बहुत से उपाय कर सकते हैं इस एक पेड़ से, इस एक पौधे की जड़ से। अगर ये पूरा पेड़ आप घर में लगाते हैं तो बहुत उत्तम लाभ देता है और अगर आप इसकी जड़ को भी घर में रख देते हैं तो भी आपकी रक्षा होती है। बहुत ही उत्तम उपाय है। दीपावली के शुभ अवसर पर आप इसे अपने घर में ज़रूर जगह दें और बुरी शक्तियों से, नकारात्मक शक्तियों से हमेशा के लिए बचाव पा सकते हैं। आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें। मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में। आपका धन्यवाद।